और आज केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah देहरादून के दौरे पर रहने वाले हैं। उत्तराखंड Global Investors Summit का मौका, जिस मौके पर खुद गृह मंत्री Amit Shah आज शिरकत करते हुए नजर आएंगे। दौरे को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम कर दिए गए हैं। देहरादून के बाद ऋषिकेश गृह मंत्री Amit Shah पहुंचेंगे। ऋषिकेश में परमार्थ निकेतन जाएंगे गृह मंत्री Amit Shah. स्वामी चिदानंद सरस्वती से मुलाकात यहां पर गृह मंत्री की होनी है। तो देखिए, उत्तराखंड में Global Investors Summit का आयोजन किया हुआ है और कल खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, Pushkar Singh Dhami सीएम उत्तराखंड के उनके साथ में मौजूद थे। उद्घाटन पीएम द्वारा किया गया। वहीं आज गृह मंत्री का दौरा, केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah आज देहरादून के दौरे पर हैं। उत्तराखंड में Global Investors Summit, जिसके द्वारा ये लक्ष्य रखा गया है कि हजारों करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट उत्तराखंड में करी जाएगी। और देखिए, तमाम हजारों की तादाद में राजदूत और इन्वेस्टर्स फिलहाल उत्तराखंड में मौजूद हैं समिट को अटेंड करने के लिए। वहीं आज का मौका खास, क्योंकि आज खुद गृह मंत्री Amit Shah भी समिट में पहुंचने वाले हैं, जिसको लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम फिलहाल कर दिए गए हैं। देहरादून के बाद में ऋषिकेश गृह मंत्री Amit Shah जाते हुए नजर आने वाले हैं। ऋषिकेश में परमार्थ निकेतन जाएंगे गृह मंत्री Amit Shah. स्वामी चिदानंद सरस्वती से मुलाकात इस दौरान गृह मंत्री की रहने वाली है। और देखिए, पीएम मोदी भी कल पहुंचे थे उद्घाटन के लिए। और अब तक अगर बात करें उत्तराखंड के इन्वेस्टर्स समिट की, तो कितने एमओयू साइन हो चुके हैं वो भी आप समझिए, ग्राफिक्स के जरिए लगातार आपको दिखा रहे हैं। फिलहाल ये मौका बेहद खास उत्तराखंड के लिए, क्योंकि निवेशक बड़ी तादाद में फिलहाल उत्तराखंड में मौजूद, जो कि विदेशों से आए हैं। हजारों की तादाद में डेलीगेट्स हुए, इन्वेस्टर्स हुए, सभी इस वक्त उत्तराखंड में मौजूद है। देवभूमि में शांति से समृद्धि तक का इस संकल्प उत्तराखंड को में Global Investors Summit 2023 में यहाँ रखी गई है। देहरादून के फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट में आयोजन किया गया। 8 और 9 दिसंबर को ये इन्वेस्टर्स समिट रखी गई, यानी कि कल जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे पहला दिन, और आज इस समिट का दूसरा दिन। और देखिए, 2.5 लाख करोड़ के निवेश का इस समिट के जरिए लक्ष्य रखा गया। उत्तराखंड Global Investors Summit में आज गृह मंत्री Amit Shah शिरकत करने वाले हैं।